Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये मेरे कुछ guldaudi के प्लांट्स हैं और इसके फूल पूरी तरह से सूख चुके हैं। तो आपको next year ke liye save करना है या फिर या फिर फिर से इस पर फ्लावरिंग लेनी है, तो इसके लिए मैं क्या काम करती हूँ ये मैं आज के वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं। तो ये मेरे कुछ guldaudi के प्लांट्स हैं जिसमें आपको बहुत ही हेल्दी सकस निकले हुए दिख रहे हैं। Suckers means new growth, new baby plant, इसे सकस कहते हैं। तो मेरे ये तीन चार जो प्लांट है इसमें सभी में सकस निकल चुके हैं और इसके फ्लावर्स ड्राई हो चुके थे, इस वजह से मैंने इसके इसे एक साइड में रख दिया था क्योंकि मुझे वीडियो भी बनाना था। तो इस वजह से थोड़ा मेरा ध्यान हट गया, थोड़ा भी ध्यान हट जाता है तो guldaudi पे पेस्ट अटैक बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो ये मेरे कुछ प्लांट हैं, तो इसके लिए हम नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करेंगे इसके ऊपर। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि आ, इसे मैं क्या काम करने वाली हूँ। मुझे इस पर फिर से फ्लावरिंग लेनी है तो मैं इसे हाफ कट करने वाली हूँ। जहाँ से ये न्यू ग्रोथ दिख रही है उसके ऊपर से मैं इसे हाफ कट कर दूँगी क्योंकि मुझे इसमें फिर से फ्लावरिंग लेनी है। तो इस तरह से मैं अपने सभी प्लांट को हाफ कट कर दूंगी और साथ में ये save भी हो जाएंगे, next year ke liye ये save भी हो जाएंगे। थोड़ा तो अभी थोड़ा टाइम है कि इसमें फिर से फ्लावरिंग हो सकती है अगर हम इसमें इसकी बहुत अच्छे से इसे फर्टिलाइज़र देंगे और थोड़ी सी केयर करेंगे तो शायद इसमें फ्लावरिंग हो सकती है। तो चलिए देखते हैं। तो वो मैं आपको आ, किसी शॉर्ट में अपडेट दिखाती रहूँगी। तो मेरे सारे प्लांट को मैंने हाफ कट कर दिया है। इसके जो सकस है वो काफ़ी हेल्दी है। और इसके बाद मुझे इसके ऊपर सबसे पहले तो इसे पेस्ट अटैक जो हुआ है उसके लिए मुझे नीम ऑयल का स्प्रे करना है। और कुछ ड्राई ब्रांचेस होती है उसे भी कट कर दे, कुछ इसके लीफ जो है ख़राब हो जाते हैं उसे भी निकाल दे, पूरा प्लांट अच्छे से साफ़ कर ले। और इसी से मैं कुछ कटिंग भी बनाऊंगी। और कटिंग करने का ये बहुत अच्छा टाइम है क्योंकि अभी भी इसका ग्रोइंग पीरियड है। आप इसी से ही जो कट किए हैं उसी से ही आप कटिंग लगाना भी शुरू कर दें। ये बहुत अच्छा टाइम है कटिंग लगाने के लिए। कटिंग से प्लांट बनने तक का वैसे सफ़र इसका चार से पाँच महीने का तो होता ही है, उसमें काफ़ी कटिंग फेल भी हो जाती है। तो इससे अच्छा आप अभी से इसकी कटिंग लगाना शुरू कर दे। और बाकी जो प्लांट है वो तो हमारे save होने ही वाले हैं। तो ये देखिए मैंने सारे ड्राई फ्लावर्स और ब्रांचेस कट कर दिए हैं। तो चलिए इसके ऊपर अब मेरा ये काम हो चुका है। तो इसके ऊपर हम नीम ऑयल का स्प्रे कर देते हैं। ये एक ऑर्गेनिक नीम ऑयल ऑयल की बॉटल मैंने लेकर आई थी एक नर्सरी से, लेकिन ये ऑयल के जैसा तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। ये I think जो नीम के फल होते हैं उसका एक्सट्रैक्ट है शायद। वो नर्सरी वाले भैया ने मुझे बताया था कि एक लीटर पानी में आपको एक एम एल डालना है और इसमें।
कुछ पाँच छः बूंदे लिक्विड सोप की डालनी है। तो इस तरह से ये मैंने घोल रेडी कर लिया है और अब आपको इस घोल से बहुत अच्छे से स्प्रे बॉटल से बहुत अच्छे से इसे आप अपने प्लांट को नहला दे, इसके पत्तियों के नीचे से भी अच्छे से इसके इसके ऊपर स्प्रे कर दे। जो भी कीट लगी है, जो भी पेस्ट अटैक हो, हो गया है वो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाए। और दूसरे दिन मैंने इसे सिंपल वाटर से वॉश भी कर लिया है क्योंकि हमने उसमें लिक्विड सोप डाला था, अगर वो वैसा ही रह गया तो तो प्लांट के लीफ जल सकते हैं। इस वजह से आपको दूसरे दिन उसे सिंपल वाटर से वॉश भी करना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप बिल्कुल ध्यान में रखें। तो चलिए इसे save करने के लिए और इसे फिर से फ्लावरिंग के लिए मैं क्या फर्टिलाइज़र देने वाली हूँ। तो मैंने कुछ किचन वेस्ट कंपोस्ट लिया है और थोड़ा सा मैंने काउडंग कंपोस्ट लिया है, दो चम्मच मैंने नीम खली ली है, दो चम्मच मैंने बोन मिल लिया है, थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट लिया है। तो इस तरह से ये पूरा बहुत ही हेवी फर्टिलाइज़र बन चुका है। तो ये मैं इन सारे प्लांट को दूँगी। तो ये तो हो गया फ्लावरिंग के लिए। अब देखते हैं कि next year के लिए हमें इसे किस तरह से save करना है। मेन प्लांट जो है guldaudi का, उसे आपको नीचे से दो दो या तीन इंच छोड़ के आपको इसे कट कर देना है, पूरा प्लांट कट कर देना है। और जो सकस निकल रहे हैं उसे बहुत अच्छे से आपको केयर करनी है, उसे बहुत अच्छे से पानी देते रहना है और शेडी एरिया में उसे रखना है कि उसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाए। और जब बहुत अच्छे से ग्रो हो जाए उसके बाद जून या जुलाई मंथ में आप इससे कटिंग लेके न्यू प्लांट बना सकते हैं। इस तरह से next year के लिए आप इसे save कर सकते हैं। तो फर्टिलाइज़र देने से पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपके प्लांट की मिट्टी अच्छे से ड्राई हो जानी चाहिए। मॉइस्ट सॉइल में ड्राई फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी ना दे क्योंकि फंगस लगने का डर रहता है। बाद में आप पानी डाल सकते हैं लेकिन मॉइस्ट सॉइल में आप फर्टिलाइज़र ना दे। तो ये देखिए, ये मेरा आठ इंच का पॉट है, तो इसमें मैं दो मुट्ठी ये फर्टिलाइज़र डालने वाली हूँ। तो इसमें मैंने दो मुट्ठी फर्टिलाइज़र डाल दिया है। उसके बाद ये दूसरा पॉट, ये भी आठ इंच का है, तो इसमें भी मैंने दो मुट्ठी फर्टिलाइज़र डाल दिया है। थोड़ा रूट से दूर डाले। ये पाँच इंच का पॉट है, तो इसके इसमें मैं एक एक मुट्ठी ही डालने वाली हूँ। इस प्लांट पे भी थोड़ा सा पेस्ट का अटैक दिख रहा है मुझे, तो इसे भी मुझे नीम ऑयल का स्प्रे करना पड़ेगा। और इस वाले पॉट में थोड़ा सॉइल मॉइस्ट है, इस वजह से मैं इसे कल कल फर्टिलाइज़र दूंगी। और थोड़े से मैं डीएपी के दाने भी डालने वाली हूँ। तो इस तरह से ये बहुत ही हेवी फर्टिलाइज़र इसमें मैंने डाल दिया है। पंद्रह से बीस दिन के बाद इसका रिजल्ट देखते हैं। मैं इसे इसका अपडेट आपको किसी शॉर्ट वीडियो में आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो मैंने कुछ डीएपी के दाने भी डाल दिए हैं। अब जो मिट्टी हमने निकाली थी वो हमें ऊपर से डाल देनी है। जो भी हमने फर्टिलाइज़र दिया है उसे हमें मिट्टी से कवर कर लेना है और इसके बाद हमें बहुत अच्छे से इसे पानी भी देना है, पूरा भर के पानी देना है।
तो इस तरह से मैंने सेकंड फ्लावरिंग के लिए रेडी किया है मैंने अपने प्लांट्स को। अगर आपको भी फ्लावरिंग लेना है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो एक सब्सक्राइब तो बनता है। और अगर ये आज का वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है। Thanks for watching.